हेलो जी, तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PPSC AUDITOR का जो कल एग्जाम हुआ है, जो दो साल पहले फॉर्म भराए गए थे और जिसके लिए मैंने वीडियो भी बनाया था। उस समय जैसे ही भगवंत मान की सरकार आई थी, उन्होंने बहुत सारी भर्तियां ओपन करी थी। उसमें से Commerce विभाग की भी बहुत सारी भर्तियां थी, अकाउंटेंट, टैक्स डिपार्टमेंट में, ऑडिटर, SECTIONAL OFFICER, जहाँ पे Commerce के स्टूडेंट्स को प्रेफरेंस थी, वही उसके लिए अप्लाई कर सकते थे। तो कल उसका एग्जाम हुआ है लगभग डेढ़ साल बाद फॉर्म भरने के। ये एक ऑफिसर लेवल की भर्ती थी, ग्रुप बी की भर्ती थी, सैलरी पैकेज बहुत अच्छा था। पेपर में Commerce को एडवांटेज थी, लगभग नब्बे क्वेश्चन Commerce के, दस क्वेश्चन जीके, दस क्वेश्चन मैथ रीजनिंग के और दस क्वेश्चन पंजाबी ग्रामर के थे। तो एक सौ बीस क्वेश्चन थे, चार नंबर का एक क्वेश्चन था। अब Commerce का पेपर है, Commerce की भर्तियों की बात करेंगे हम, इस उसका एनालिसिस करेंगे, उसकी आंसर की के बारे में बात करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और आगे वाले जो आपके पेपर आने हैं, CBSE, NVS, JVVNL विद्युत विभाग जो राजस्थान में Commerce स्टूडेंट्स के लिए Junior Accountant और अकाउंट ऑफिसर के लिए आता है, ठीक है। बिहार में जो अकाउंटेंट, अकाउंट्स ऑफिसर, Commerce भर्तियां जो कुल मिला के होती हैं, तो उसके लिए मैं यहाँ आपसे बात करने वाला हूँ। और साथ में कि आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा सर कि राजस्थान में ऐसे अच्छे एग्जाम्स क्यों नहीं होते हैं Commerce वालों के लिए, या भर्तियां क्यों नहीं आती हैं, तो सब चीज़ों पे हम यहाँ बात करने की कोशिश करेंगे। मैं हूँ आपका दोस्त सी ए सतीश अनेजा और आप देख रहे हैं मेरे साथ देख डेमो का YouTube चैनल। साथ में अगर आपने देख डेमो का Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है और आप Commerce के स्टूडेंट हैं तो आप सबसे बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं, इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, यहीं पर आपको लेटेस्ट अपडेट भी मिलते रहते हैं, ठीक है। चलिए, पीपीएससी की साइट है पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, यहाँ पर आप क्लोज्ड एडवर्टीजमेंट में जाके ऑडिटर का लिखेंगे तो आपको ये खुल के आ जाएगा, यहाँ पर आपको ये सारे लिंक मिल जाएंगे। अब आते हैं इस सबसे पहले तो भैया इसका सिलेबस क्या था, तो मोटा मोटा समझ लेते लेते हैं। देखिए ये भर्ती जो आई थी ये कब आई थी, सबसे पहले ये देखिए, ये दो हज़ार बाईस में आई थी, ग्रुप बी की भर्ती है पचहत्तर पोस्ट के लिए, पचहत्तर पोस्ट के लिए, ठीक है, पंजाब में आई थी और पचहत्तर पोस्ट ये उसका कैटेगरी वाइज था। पैंतीस हज़ार चार सौ इसके लिए सैलरी थी, ध्यान देंगे पैंतीस हज़ार चार सौ सैलरी थी, thirty five thousand four hundred. Eligibility BCom में फर्स्ट डिवीजन या एमकॉम में सेकंड डिवीजन मांगी हुई थी और साथ में पंजाबी मांगी हुई थी। अब बहुत से स्टूडेंट्स ने उस समय कहा था कि सर हमारे पास तो पंजाबी नहीं है, ठीक है, ये पंजाब के स्टूडेंट्स के लिए वैकेंसी अप्लाई, या राजस्थान में गंगानगर हनुमानगढ़ में बहुत पंजाबी लेते हैं, मेरे पास भी पंजाबी थी टेंथ में। तो एज कैटेगरी भी इन्होंने बता दी थी। एक सौ बीस क्वेश्चन थे, चार सौ अस्सी मतलब चार नंबर का एक क्वेश्चन था, ठीक है। हंड्रेड क्वेश्चन इन्होंने Commerce में शुरू में बताए, बाद में इसको नाइन्टी कर दिया था सिलेबस रिवाइज करके, और दस क्वेश्चन की ग्रामर, पंजाबी ग्रामर को इन्होंने इंक्लूड किया था हर एग्जाम में। जैसे राजस्थान में राजस्थान जीके को बात करते हैं, इन्होंने भी पंजाबी ग्रामर को यहाँ पे इसका पार्ट बनाया था, ठीक है। नेगेटिव पार्किंग वन मार्क्स की यानी कि पॉइंट टू फाइव परसेंट था। सिलेबस एग्जाम इसका ऑफलाइन था जो भी था, ठीक है। तो इसका एग्जाम कल हुआ है।
अब हम बात करते हैं सारी चीज़ों को छोड़कर, सैलरी बहुत ही अच्छी थी, ऑफिसर लेवल की जॉब थी, है ना, सब था अच्छा। सिलेबस क्या था इसके अंदर? सिलेबस बहुत शानदार था। जैसे JVVNL में तो इतना महाभारत सिलेबस है, अकाउंट्स ऑफिसर Junior Accountant दोनों के लिए, या किसी PSU का एग्जाम देखेंगे वहाँ भी बहुत बड़ा महाभारत बना दिया जाता है उसके लिए, बट यहाँ सिलेबस भी बहुत शानदार था। फाइनेंशियल अकाउंटिंग के टॉपिक थे, हाँ फाइनेंशियल अकाउंटिंग अच्छी खासी वाइड इसने बताई हुई है, यहाँ पे टैली वगैरह को भी डाला हुआ था, कंप्यूटर अकाउंटिंग को भी, ठीक है। और इसके बाद मैनेजमेंट अकाउंटिंग डाली इन्होंने, फिर कॉस्टिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग डाली, और सब सब वाइड थे, ठीक है। ओवरऑल अच्छा खासा डाला था। फिर उसके बाद इन्होंने जी के और वो डाला हुआ था। तो ये इसका सिलेबस था। मतलब तीन सब्जेक्ट को इन्होंने यहाँ पर सिर्फ पूछा था आपसे, जो कि JVVNL से तो काफ़ी कम था। अब हम आते हैं, अच्छा जिन्होंने ऑब्जेक्शन लगाना है वो बता देता हूँ। ऑब्जेक्शन की डेट है 6 मई से 9 मई तक, इन्होंने ऑब्जेक्शन क्वेश्चंस पे लगाने हैं तो लगा सकते हैं। ये मैं आपको अपडेट्स में देना चाहता हूँ। आंसर की मैं आपको Telegram चैनल देख डेमो को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आंसर की भी दे दूंगा, नहीं तो आप साइट से खुद भी निकाल सकते हैं। मैंने अभी आपको पीपीएससी की साइट का बताया था। अब हम बात करते हैं इसके पेपर की। पेपर को डिस्कस करना बहुत जरूरी है, जो कि Commerce के स्टूडेंट्स के लिए बहुत कॉन्फिडेंस देने का काम करेगा। पेपर को मैं एक अच्छा पेपर मानता हूँ, मजा मजा मतलब जिसको नॉलेज है उसको मजा आएगा। अगर मैं होता तो मुझे बहुत इंटरेस्ट आता है इस पेपर करने में। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। क्वेश्चन नंबर वन आपका कहाँ से था? क्वेश्चन नंबर वन आपका लेबर चैप्टर कॉस्टिंग से था, ठीक है। अब ये हालसे का मेथड इन्होंने पूछा हुआ था, हालसे मेथड, जिसके बारे में मैंने कल क्वेश्चन नंबर वन से ही मैं शुरू हो गया था, रात को बारह बजे मेरे मैसेजेस थे, ठीक है। क्योंकि मैंने जब पेपर को, मुझे याद आया, मैंने पेपर को देखा तो मैंने यहाँ पे उसी समय डालना शुरू किया। ये क्वेश्चन नंबर वन था, ये हमारी बुक में से कहाँ से आया, पेज नंबर 42 में थ्योरी उसकी मेंशन है। 42 के बाद हमने क्वेश्चन नंबर पे, पेज नंबर 43 में उसकी पूरी बताया हुआ है, उसका एग्जाम्पल बताया हुआ है। और फिर एमसीक्यू की बुक के नंबर 150 पे रोवन के लिए ऐसा क्वेश्चन था, ठीक है। तो मतलब हमने यहाँ पे देखिए, यहाँ पे उसका एग्जाम्पल में क्वेश्चन किया हुआ है हालसे का, और रोवन का हमने क्वेश्चन भी वैसा आपको करवाया हुआ है प्रैक्टिस के लिए। तो आप देखिए क्वेश्चन एज इट इज, मतलब आप कॉपी तो नहीं पर सेम उसी मेथड पे क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं। फिर फिर हमने क्वेश्चन नंबर टू उसके बारे में बताया, वन सिक्स वन, देखिए यहीं से आपको एक आइडिया हो जाता है। और बहुत सारी अगर इन डेप्थ पढ़ेंगे तो आपको और भी इसके क्लूज मिल जाते हैं। जैसे क्वेश्चन नंबर टू था, अब कैश सिक्स, कैश सिक्स का हमने क्वेश्चन आपको दिया हुआ था मटेरियल कॉस्ट। अब मटेरियल कॉस्ट का ऑप्शन ही एक आता है जिसमें आप जाके सी ऑप्शन आपका सही हो जाता है पहले से ही, यानी कि ए का आप किससे मैच करेंगे, मटेरियल कॉस्ट फोर्थ से, तो डायरेक्ट ही वहीं से शुरू हो जाता है आपका क्वेश्चन का आंसर लगना, ठीक है। इसी तरह से मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस की बात करी, वीडियो में इतना डेप्थ नहीं जा सकते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन का मैंने बताया आपको कि ये देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन में हमने ये कहा कि देखिए हमने ये अकाउंट्स के बुक के पेज नंबर दस पे जाएंगे, ये हमने तीनों बताए हुए हैं यहाँ पे, चौथा नहीं बताया हुआ फोरेंसिक का, आने वाले टाइम में इंक्लूड कर लेंगे, बट जिसने ये तीनों पढ़े हुए हैं उसके लिए आसान है आंसर को लगाना कि भैया चौथा ही आंसर है, ठीक है, कि इसका आंसर चौथा आ जाएगा। फिर हमने पांचवें क्वेश्चन को बताना शुरू किया, भैया ये लो चौथे क्वेश्चन का आंसर कहाँ मिलेगा आपको, मतलब वन बाय वन सीक्वेंस में। देखिए मटेरियल हमने इतना शानदार बनाया है आपके लिए। जब मैं आपको मटेरियल की बात करता हूँ, देखिए प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती है, और जब मैं आपसे बता रहा हूँ कि हमने जो आपके लिए मटेरियल बनाया, मैं इन बुक्स की बात कर रहा हूँ जो आपके लिए, ये ऑडिट, ये जीएसटी, अभी मेरे पास ये पड़ी है यहाँ पर। अब तो हम इसको बाइंडिंग कवर में इस तरह से बुक्स फॉर्म में भेजना शुरू कर चुके हैं, ठीक है, मतलब कवर हमने सेम रख दिया है क्योंकि प्रिंट ऑन डिमांड है तो अलग अलग कवर छपवाने पॉसिबल नहीं हो पाते हैं क्योंकि बल्क में छप के आता है। तो ये बुक फॉर्म है। अब ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बुक है, एक स्टूडेंट की बुक है, मैंने आपको जो दिखाई कवर। तो ये जो बुक्स का मटेरियल है, अब मैं आपको वन बाय वन दिखाता हूँ। मैंने ये तीस क्वेश्चन तक शेयर किया डेटा। चलिए, तो ये क्वेश्चन नंबर देखिए आप, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, अब इसको मैंने Telegram पे शेयर किया कि इसका आंसर आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है, तो इसका आंसर कहाँ मिलेगा, ये देखिए पेज नंबर 95 हमारी अकाउंटिंग की हिंदी की बुक, इंग्लिश में भी सेम आपको मिल जाता है, यहाँ आपको मिल जाएगा ये वाला क्वेश्चन। मतलब आप ये समझिए रात को मैं जितना भी समय दे पाया, क्योंकि एक ढूंढना भी एक अपनी अच्छी खासी टाइम मांगता है। क्वेश्चन नंबर फाइव, इसका मतलब सीक्वेंस में आपको मिल रही है ऐसा मटेरियल आपको। मैंने सुबह किसी टीचर को बताया, उनका फोन आया सुबह सुबह, उन मैंने उनको बताया कि मैं कहते क्या काम कर रहे हो, मैंने कहा बताया मैं आज Telegram पे इस रात का भी यही शेयर कर रहा, सुबह भी यही शेयर कर रहा। जब उन्होंने सुना तो वो अमेज्ड, उन्होंने फील किया कि सर अगर ऐसा कंटेंट मार्केट में अगर आप दे पा रहे हो, क्योंकि सुनने में कम मिलता है कि अगर दो चार क्वेश्चन भी अगर एक बुक से मिल जाते हैं तो वो अपनी वर्थ पूरी कर लेता है, अपनी वैल्यू निकाल लेता है, क्योंकि स्टूडेंट इससे ज़्यादा क्या उम्मीद करता है। बट अगर तीस क्वेश्चन में से अगर अच्छे खासे क्वेश्चन की स्ट्रेंथ अगर आपके कंटेंट में से अभी तक आ चुकी है और अभी कंटिन्यूसली आप चेक कर रहे हो, तो वो बहुत हैप्पी थे कि सर ये कैसा हो पा, कैसे करते हो। तो मैंने उनको यही कहा कि एक अनुभव से आता है, पाँच साल हो गए हमें इस अनुभव, इस फील्ड में काम करते हुए, बहुत सारे पेपर मैंने करवाए हैं जहाँ पे अच्छा खासा पेपर कवर होता था, स्टूडेंट्स फीडबैक शेयर करते थे, मैंने ऑलरेडी Telegram पे शेयर किया हुआ है, तो वो बहुत खुश थे। चलिए अब आगे चलते हैं। तो ये सारे मैंने आपको शेयर किए, ये देखिए आप Telegram पे जाइए, यहाँ पे मैंने कंटिन्यूसली शेयर किया वन बाय वन, तो क्या बात करेंगे बहुत लेंथी हो जाएगा। फिर मैंने क्वेश्चंस वाइज बताना शुरू किया, मैंने पेज नंबर भी बताया आपको, जैसे पेज नंबर थ्री एट फोर अभी खोलते हैं, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड अभी देखते हैं इसको, थ्री एट फोर पे चलते हैं। ये ये क्वेश्चन नंबर हंड्रेड अभी आप देखेंगे, ये same as it is question आपको देखिए, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड अभी आपको दिखाते हैं। ये पेपर में कौन सा नंबर, अठारह नंबर क्वेश्चन था शायद, एक मिनट, कौन सा नंबर क्वेश्चन की बात कर रहे थे हम, क्वेश्चन नंबर तेरह। अब ये देखिए, ये क्वेश्चन नंबर तेरह ये आपको देखिए, और ये हमारे क्वेश्चन नंबर जो मैंने आपको बोला हंड्रेड, ये देखिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड आपको एज इट इज वहां मिलेंगे। देखिए तो मेरा कहना ये है, ये देखिए आपको मतलब अच्छे खासे क्वेश्चन आपको यहाँ हमने यहाँ पे कवर किए हुए हैं, पेपर बाहर से बनेगा ही कैसे, ठीक है। तो मेरा आपको यही कहना है कि जब आप इसके ये same question as it is आपको हमारे कंटेंट से मैंने यहाँ मेंशन किया हुआ है, ठीक है। पेज नंबर भी हमने ऑलमोस्ट मैंने जहाँ जहाँ लगा मुझे, या देखिए company law book page number 55, ठीक है। और ये सारी चीज़ें मैंने मेंशन करने की कोशिश करी है कि भैया कहाँ पे क्या मिलेगा आपको। थ्योरी से डायरेक्ट क्वेश्चन बना रहे हैं, पेज नंबर 175 एमसीक्यू में सिमिलर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 34, ठीक है। तो वो चीज़ है। ये देखिए ये वाला क्वेश्चन आप सिमिलर क्वेश्चन आपको मिल जाएगा वहाँ पे 30 नंबर का, सिमिलर क्वेश्चन, डाटा चेंज है, सीधा आंसर निकलेगा। तो हमने बस इन शॉर्ट मैं वीडियो को लेंथी नहीं खींचूंगा, ये पेपर है, आगे मेरे स्टूडेंट्स जिनके पास डेटा है वो इसको चेक करें और बताएं कितने क्वेश्चन और कवर होते हैं। मुझे लगता है एक अच्छी खासी अमाउंट में हमारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे, ठीक है। और ये वाला क्वेश्चन मैंने अभी देखा था, जो मैं आपको बताता हूँ कौन सा क्वेश्चन, क्योंकि इसके ये वाला क्वेश्चन, अब ये यहाँ पर जो गियर्ड वर्ड है, यहाँ पर जो गियरिंग रेशियो जिसे अपने बोलते हैं ना, तो ये लिवरेज में से डिग्री वाला क्वेश्चन है, तो आपको ये हमारे कवर हो जाएगा थ्योरी बुक में से, ठीक है। ये सिंपल क्वेश्चन है जो आप जिनको पता होगा कि आंसर इसका सी आ जाएगा कि भैया ये नॉन ऑपरेटिंग मतलब ऑपरेटिंग खर्चा नहीं है। इसके आगे तो मैंने अभी चेक भी नहीं किया। सेम करंट असेट वाला मिल जाएगा आपको, थ्योरी में से मिल जाएगा, ठीक है। ये आपको हमारे फंड फ्लो चैप्टर में से जो कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे उसको पता चल जाएगा। तो कुल मिला के देखिए ये सारा का सारा पेपर आप देखेंगे तो मिल जाएगा आपको ऑलमोस्ट चीज़ें, ठीक है। ये चीज़ें आपको मेरे हमारे उसमें से मिल जाएंगी। तो मेरा कहना यही है, ये देखिए ये क्वेश्चन हमारे वहाँ थ्योरी में से होगा, ये भी होगा। तो ऑलमोस्ट जब हम इसको आगे बढ़ेंगे, जो मेरे स्टूडेंट करेंगे, तो आपको ये सारा का सारा डेटा हमारे यहाँ से मिल जाएगा। अब आपको देखना है आप इसकी तैयारी कैसे करते हैं। और हमेशा मैं भूल जाता हूँ कोर्स की बात करना। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, क्लासेस की भी तैयारी करना चाहते हैं, बुक्स के अलावा टेस्ट सीरीज और क्लासेस भी है, आप हमारी ऐप Dekh Demo पे जाएँ, वहाँ पे आपको कंटेंट भी मिलेगा और वहाँ पे अभी उस पर डिस्काउंट भी है, ठीक है। जितना हमारा वीडियो क्लासेस का कंटेंट है उससे डबल हमारा बुक्स में कंटेंट है, ठीक है। क्योंकि वीडियोस में इतना ज़्यादा कंटेंट कवर नहीं हो पाता है, बट हाँ वहाँ पे सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट, क्योंकि बुक्स तो हमने अब लिखी, कंटेंट तो हम पहले से ही बच्चों को दे रहे हैं, तो वीडियोज़ भी आपकी बहुत हेल्पफुल रहती हैं और ठीक ठाक प्राइस में आपको लगभग थर्टी परसेंट डिस्काउंट पे आपको हमारी ऐप पे मिल जाती है, लगभग अट्ठाईस सौ रुपये में। बुक्स आप लेना चाहते हैं तो बुक्स ले सकते हैं साथ में हमारे, और टेस्ट सीरीज जो है अलग से लेना चाहते हैं वो हमारी ऐप पे मिल जाएगी। और अगर आप टेस्ट कोर्स लेते हैं वीडियो का, उसके साथ टेस्ट सीरीज ऑलरेडी दी हुई है, तो वहाँ पे हज़ार रुपये आप वैसे ही बचा लेते हैं, ठीक है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। और राजस्थान में जो ऐसी भर्ती हैं वो आर एस में कवर कर दी गई है इन लोगों ने, तो जो मैंने यहाँ पे लिखा था तो आर एस में कवर कर दिया, क्योंकि हम स्टूडेंट्स ने उस समय कुछ किया नहीं होगा, और सरकार भी शायद जैसे आईएएस में कवर कर दिया, एसएससी में Commerce की भर्तियों को कवर कर दिया, पर पंजाब में ऐसी भर्तियाँ अभी भी बाहर ही रहती हैं। पंजाब में Commerce की जो भी भर्तियाँ हैं वो सारी बाहर हैं। तो बस यही चीज़ें हैं और उम्मीद करता हूँ कि आप Commerce के सब्जेक्ट्स की तैयारी ढंग से करके रखेंगे। देखिए ये एग्ज़ाम अब डेढ़ साल पहले फॉर्म भरा गया था, इसकी एग्जाम डेट एक महीना पहले इन्होंने दी और बच्चों को पता भी नहीं चला होगा, जब रोल नंबर आए तभी लोगों को पता चला है पाँच दिन पहले। तो कभी भी पेपर हो सकता है अगर आपकी तैयारी पहले से करी हुई है, क्योंकि आग लगने पे गड्ढा कभी नहीं खोदा जाता, तैयारी पहले से ही करनी पड़ती है। और अगर आपकी तैयारी पहले से ही है तो आपके लिए बहुत शानदार मौके आते रहेंगे कहीं ना कहीं से। देखिए भगवान आप पे मेहरबान होता है। जैसे राहुल की बात करता हूँ मैं, राहुल पिछली बार SECTIONAL OFFICER का पेपर दे के आए थे पंजाब में, उसमें अगर नहीं हो पाया, उनका कुछ मार्क्स रह गया था, तो उसके बाद उनका हिमाचल में हो गया। उनकी तैयारी थी ना, तैयारी आपकी होगी तो हिमाचल में आप जॉब कर रहे हैं, पचास हज़ार रुपये की सैलरी आ रही है। तो अब आपको देखना है कि आपकी तैयारी पेपर आने पे करोगे या पहले तैयारी करके रखोगे, पेपर तो आते रहेंगे, क्योंकि Commerce के पेपर बहुत आते हैं, पर वो आते हैं दस वैकेंसी के लिए, आठ वैकेंसी के लिए, उसमें बच्चे भी नहीं भरते, तो चांस ज़्यादा रहता है, कंपटीशन कम हो जाता है Commerce की भर्तियों में, क्योंकि वो वेट करता है मेरे लिए तो हज़ार पोस्ट का पेपर आएगा, और ऐसा होने से रहा। ठीक है, तो चलिए जिनको तैयारी करनी है, जिनको बुक्स ऑर्डर करनी है, वो हमारे चैनल Telegram पे आ सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए टेक केयर, बाय बाय।